तो अगर आप भी सुबह सुबह कुछ हेल्दी और टेस्टी खाने की सोच रहे हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही असान बहुत ही चैटपट बनने वाली ये मज़िदार सी रेसिपी जिसे आप मिंटों में बना करके त्यार कर लेंगे और स्वाधिस्ट इ लिए 200 ग्राम पालक के इस तरीकी के से पत्तो को कशे ली ये तो यहां बेल को कि इन पत्ले लचों में नाष्टार नहीं जो है तो इस तरीके से एहां पालक से हमाती मज़िधार बन कर कर तैयार हो तो इस तरीके से Haracul को कटकर लेंगे बहुत ही बारिक कटकर नान लेकिन पत्ले लच्चों में कट करना है, तो इसी तरीके से सारे पालग को काटना है अब यहां पे एक दूसरे बावल में हम लेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज, लगबग आधे प्याज को हम बारीक काट करके लेंगे, एक मीडियम साइज का प्याज है उसका अधा हिस्सा, अब इ हम यहाँ पर एड़ करेंगे दो चुटकी जितना हलदी, यहाँ पर मैंने नमक भी एड़ किया था और इसके बाद हम इसे मिला लेंगे, तो यह बस इतने ही मसालों में हम इसे बना करके तयार करना है अब यहां पर चार कली ले लिए है और इसे ग्रेट करके आड़ कर देंगे अगर आप अद्रक का टेस्ट पालक के साथ पसंद करते हैं तो उसे भी आप इसमें एड़ कर सकते हैं अब इसके बाद जो हमने पालक को कट करके रखा था उसे हम इसमें एड़ कर देंगे तो बहुत ही healthy और बहुत ही taste ही हमारा यह नास्ता बनकर के तेयार होने वाला है जटपट से नास्ता बने गई है अब यहां पे इसे binding देने के लिए हमने बेशन के इसमाल किया है तो आप यहां पे बेशन की जगह पे चाहिए तो गेहों का आटा भी add कर सकते हैं लेकिन बेसन और पालक का जो combination होता है ना बहुत ही बढ़ी तेस्टी लगता है इसलिए मैंने यहां पर बेसन के इस्तमाल किया है तो बेसन यहां पर मैंने आद प्लिया है, लेकिन हम पूरा इकट्थे नहीं आड करेंगे बस थोड़ा थोड़ा ही आड करेंगे क्योंकि पालक का जो है हमें टेस्ट चाहिए बेसन का बस बाइंडिंग के लिए हमें इस्तमाल करना है तो पालक याद रखे कि पालक की कॉंटिटी जादा रहेगी और बेसन की कॉंटिटी कम रहेगी तो यहां पे 4 टेबल स्पून के करीब यहां sufficient रहेगा इतना में अब हम से अच्छे से मिला लेंगे अभी आप बेटर की consistency देख सकते हैं थिक है तो हमें थिक ही चाहिए लेकिन बहुत ज्यादा थिक नहीं इतना कि हम इसे जब बनाएं तो यह easily फैल सके तो इसकी consistency आप देख सकते हैं बस इतना ही हमें चाहिए चलिए बनाने की ओर चलते हैं तो यहां पे एक छोटा सा थड़का पैन लिया है मैंने उसमें थोड़ा सा ओयल डालेंगे लगबाग आजी चमच के करीब उससे भी कम एड किया है मैंने आप चाहे तो पूरी तरीके से तेल को स्किप कर सकते हैं और इसके बाद दो चमच के करीब हम इसमें एड कर देंगे त अब तक के ऊपर का जो सर्फेस है वो हलक असा ड्राय नहीं हो जाता अब दूसरी तरब भी उलट करके इसी तरीके से से शेक लेंगे अगर आपको ढखना है तो ढख सकते हैं क्योंकि ढखने से क्या है दोनों तरब बढ़िया से क्रिस्पी हो जाते है तो यहां पे यह इसे दे सकते हैं या फिर चाहे तो इसे नॉर्मल टमाटर की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं टमेटो सॉस के साथ भी यह नाश्ता बहुत ही बढ़िया बहुत ही टीस्टी बन करके तयार होता है तो यह लिजे एक मैंने बना लिया है अब मैं दूसरा भी आपको इस तर बातों ही बातों मैं सारे बना करके तैयार कर लिए है यहां पर मैंने बना घ्राब नोगें है तो यह अजह सां में ब North ठॉर ही बातों में बनाई में बच्छों के टि पिन में economist में बना सब्स्हां बोगती शानदार और बहुत ही मज़िए ने कमें पोलती है ? और मुलायम इतनी कि बस आपके मुव में जाते ही यह घुल जाएगी आप इसका टेक्षर देख सकते हैं कितना बढ़िया कितना मज़िदार तो मैं मिलती हूँ कल सुभे एक और इसी तरीके की मज़िदार रेसिपी के साथ तिल देन टेक केर एंड बाई